गाजियाबाद, जिसे गेटवे ऑफ़ उत्तर प्रदेश कहा जाता है। नई दिल्ली से निकटता देखते हुए गाजियाबाद को यूपी का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। गाजियाबाद, नोएडा और उत्तर प्रदेश के अन्य प्रमुख शहरों सहित यूपी और नई दिल्ली के बीच एक महत्वपूर्ण मार्ग के रूप में कार्य करता है। यही वजह है कि शहर औद्योगिक और वाणिज्यिक क्षेत्र से लेकर पर्यटन के क्षेत्र में भी बहुत आगे बढ़ता चला जा रहा है। हिंडन नदी के तट पर स्थित ये शहर लंबे समय तक शाही परिवार के लिए पिकनिक स्थल के रूप में कार्य करता था। इस शहर की स्थापना 1740 ई में मुगल साम्राज्य के वजीर गाजी उद्दीन ने की थी, जिन्होंने अपने नाम पर शहर का नाम gaziuddinnagar रखा था। रेलवे के पदार्पण के बाद इसे छोटा कर दिया गया और इसे गाजियाबाद के नाम से जाना जाने लगा। गाजियाबाद अठारह सौ सत्तावन अट्ठावन के ब्रिटिश विद्रोह से भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से भी जुड़ा था। इस युद्ध को राष्ट्र का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहा जाता है। 1976 तक गाजियाबाद मेरठ जिले की एक तहसील थी, जिसके बाद यह एक स्वतंत्र जिला बन गया। आज गाजियाबाद भारत का आधुनिकतम शहर माना जाता है। गाजियाबाद में आज नियोजित औद्योगिक विकास में देश के प्रमुख औद्योगिक घरानों की भागीदारी है, जिनमें Mohan Makings, Tata oil mills, Modi's international tobacco company, Shri Ram piston, Jaipurias आदि कार्यरत है। गाजियाबाद शिक्षा के क्षेत्र में एक शैक्षिक हब के रूप में उभरा है। शहर में संचालित होने वाले कई उच्च शिक्षा कॉलेज और संस्थान देश के लिए आवश्यक टेक्नोक्रेट तैयार कर रहे हैं। मूलतः गाजियाबाद ग्रीन सिटी के रूप में विकसित हो रहा है। अगले अंक में हम शहर में ऐतिहासिक स्थलों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे।